नमस्कार, मैं हूं काजल मिश्रा, स्वागत है आपका N1Live पर। आइए नजर डालते हैं देश की मुख्य खबरों पर। संसद के शीतकालीन सत्र शुरू होने से पहले केंद्र सरकार ने शनिवार को लोकसभा और राज्यसभा में राजनीतिक दलों के नेताओं की बुलाई है बैठक। 4 दिसंबर से शुरू हो रहा है संसद का शीतकालीन सत्र, 22 दिसंबर तक चलेगा यह सत्र, जिसमें 15 बैठकें की जाएंगी आयोजित। संसदीय कार्य मंत्री प्रहलाद जोशी की अध्यक्षता में होगी यह बैठक, जिसमें रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह और पीयूष गोयल हो सकते हैं शामिल। तेलंगाना की 119 विधानसभा सीटों पर सुबह 7 बजे से शाम 5 बजे तक चली वोटिंग, जिसमें साउथ के सुपरस्टार अल्लू अर्जुन, जूनियर एनटीआर, चिरंजीवी और ऑस्कर सॉन्ग विनिंग नाटू नाटू के म्यूजिक कंपोजर एमएम कीरावाणी ने भी किया मतदान। स्टेट इलेक्शन कमीशन के मुताबिक राज्य में 3.17 करोड़ से ज्यादा है वोटर्स, इनमें 8 लाख लोग पहली बार डालेंगे वोट। सरकार ने अगले सप्ताह शुरू होने वाले संसद के शीतकालीन सत्र के लिए सूचीबद्ध किए 18 विधेयक, जिनमें महिला आरक्षण अधिनियम के प्रावधानों को जम्मू कश्मीर और पुडुचेरी तक बढ़ाने संबंधित 2 तथा आपराधिक कानूनों को बदलने के लिए 3 विधेयक हैं शामिल। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने गुरुवार को विकसित भारत संकल्प यात्रा को किया संबोधित। इस दौरान पीएम मोदी ने देश में बताई 4 जाति। पीएम मोदी ने दिया बयान कि देश में है सिर्फ 4 जातियां, गरीब, युवा, महिलाएं और किसान। मैं इन चारों जातियों के सशक्तिकरण के लिए कर रहा हूं काम। मेरा है मानना कि मूल्य, आस्था और धर्म को छोड़कर इन 4 मूल जातियों के उत्थान से देश करेगा प्रगति। दिल्ली के सीएम अरविंद केजरीवाल के तमाम विरोध के बीच दिल्ली के मुख्य सचिव नरेश कुमार के सेवा विस्तार को सुप्रीम कोर्ट की मिल गई है मंजूरी। केंद्र सरकार ने सीएस नरेश कुमार का 6 महीने का सेवा विस्तार का लिया था निर्णय। दिल्ली सरकार इस मामले को लेकर पहुंची सुप्रीम कोर्ट, तो केंद्र ने खुलकर नरेश कुमार के पक्ष में दी दलीलें। कोर्ट ने नकार दिए केजरीवाल सरकार के तर्क और केंद्र के फैसले को दे दी हरी झंडी। उत्तर प्रदेश के उप मुख्यमंत्री केशव प्रसाद मौर्य ने दिया बयान कि बीजेपी के वरिष्ठ नेता और वह खुद जाति जनगणना के समर्थन में, केवल केंद्र सरकार इस पर कर सकती है विचार, क्योंकि उनके ही अधिकार क्षेत्र में आता है यह विषय। जातिवार जनगणना कराना है केंद्र का मामला, समाजवादी पार्टी इसको बना रही है मुद्दा। पटरियों पर दौड़ रही देश की पहली रैपिड रेल नमो भारत और यात्रियों के सफर को बना रही है आसान। यात्रियों को नमो भारत ट्रेन में सफर करने के लिए एनसीआरटीसी द्वारा एक खास फोटो कंपटीशन किया जा रहा है आयोजित। इस कंपटीशन के जरिए आपके पास दस हजार रुपए तक का इनाम जीतने का है मौका। एनसीआरटीसी ने अपने ट्विटर और इंस्टाग्राम पर दी है इस कंपटीशन की जानकारी। विश्व धरोहर कालका शिमला रेल लाइन पर शिमला और कालका रेल स्टेशन का जल्दी होगा आधुनिकीकरण। पहली बार हेरिटेज रेल लाइन पर होगा इस प्रकार का कार्य। इसके लिए रेलवे बोर्ड ने शुरू कर दिया कार्य। साथ ही बोर्ड ने विशेष सलाहकार को दोनों रेलवे स्टेशन का मुआयना कर रिपोर्ट देने के दिए हैं निर्देश। देश के पहाड़ी राज्यों में स्नोफॉल और मैदानी इलाकों में बारिश से बढ़ गई है ठंड। जम्मू कश्मीर में गुरुवार सुबह से ही हो रही है भारी बर्फबारी। स्नोफॉल के बाद गुलमर्ग में माइनस एक डिग्री पहुंच गया है न्यूनतम तापमान। एक दिसंबर तक दक्षिण पूर्व बंगाल की खाड़ी के ऊपर एक चक्रवाती तूफान मिचांग में बदल जाने की है संभावना। मिचांग तूफान की वजह से कई राज्यों में भारी बारिश की दी गई है चेतावनी। इससे पहले तमिलनाडु के कई हिस्सों में हुई थी तेज बारिश, जिसकी वजह से चेन्नई के अलावा कई जिलों में अस्त व्यस्त हो गया है सामान्य जनजीवन। तो ये थी देश की अब तक की मुख्य खबरें। ऐसी तमाम खबरों से जुड़े रहने के लिए देखते रहिए N1Live.